लोकसभा चुनाव में Sapa से नहीं आपस में लड़ रहे थे BJP नेता, इसलिए मिल गई हार। हार के कारणों की शुरू हुई जांच तो बढ़ गई तकरार। आपस में ही उलझते दिखाई दे रहे हैं BJP के नेता। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं आदित्य कुमार। उत्तर प्रदेश में BJP को इस बार बड़ी हार मिली है। पार्टी की तरफ से दावा तो सभी 80 सीटों पर जीत का किया जा रहा था, लेकिन आधी सीट भी नहीं जीत पाए। उल्टा यूपी में Sapa लंबे समय बाद सबसे बड़ी पार्टी बनकर लोकसभा चुनाव में उभरी है। पूरे एनडीए को 36 सीटें ही मिली तो Sapa को अकेले ही 37 सीटें जीत ली है। congress की 6 सीटें अगर जोड़ दी जाए तो यह संख्या 43 पहुंच जाती है। BJP को मिली इस हार पर अब मंथन का दौर चल रहा है। मीटिंग पर मीटिंग हो रही कि इतनी बड़ी हार कैसे मिल गई। हार के कारणों की पड़ताल के लिए ग्राउंड रिपोर्ट पर निकले विशेष दस्ते को अभी तक भले ही BJP हाईकमान को अपनी रिपोर्ट ना सौंपी हो, लेकिन अब तक की जांच में यह साफ हो गया है कि तमाम सीटों पर लोकसभा प्रत्याशियों, विधायकों और संगठन के पदाधिकारियों के बीच चुनाव से अधिक खुद की जंग अधिक शिद्दत से लड़ी गई। पार्टी के नेता यह मानकर चल रहे थे कि BJP यूपी में क्लीन स्वीप कर रही, इसलिए अपने क्षेत्र में अपनी पार्टी को हराने में उन्होंने पूरी ताकत लगा दी। व्यक्तिगत दुश्मनी को जमकर साधा गया, पार्टी के हित को किनारे रख दिया गया और पार्टी के तमाम नेताओं ने खुद का हित साध लिया। इसका नतीजा हुआ कि उत्तर प्रदेश में भाजपा 80 सीट जीतने के लक्ष्य से जहां चूक गई, वहीं अपने कोर वोट बैंक गैर यादव पिछड़ी जातियों के करीब 8% से अधिक वोट भी गंवा बैठी। 2019 के मुकाबले अपनी करीब आधी सीटें गंवाने के बाद BJP का आत्मविश्वास पूरी तरह से हिल गया है। इसलिए चुनाव के पहले तक कागजों पर सक्रिय रहा पार्टी संगठन अब हर लोकसभा क्षेत्र में जमकर जमीनी हकीकत परख रहा है। BJP ने अब हार के कारणों पर मंथन के लिए 40 टीमें बनाई हैं। हर टीम को दो-दो सीटों की जिम्मेदारी दी गई है। जहां जीत मिली वहां की रिपोर्ट भी मांगी गई है और जहां हार मिली उसके कारण तलाशे जा रहे हैं। और सबसे बड़ा कारण तो BJP उम्मीदवार के स्थानीय विधायक और संगठन के नेताओं के बीच जारी जंग को भी माना गया है। दरअसल सांसद के खिलाफ पहले से ही जनता में नाराजगी थी, एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर था, वो स्वाभाविक था। वहीं संविधान और आरक्षण जैसे मुद्दे BJP के खिलाफ काम कर रहे थे। हार को लेकर चल रही समीक्षा बैठक में आपस में चर्चा कम और आपसी टकराव को लेकर बातें ज्यादा हो रही थी। कई जगह तो बैठक में ही टकराव के हालात बन गए। सिद्धार्थनगर, सहारनपुर, अयोध्या, इन जगहों पर बवाल हो गया। तीनों जगह BJP के कार्यकर्ता आपस में भिड़ गए, जिसका वीडियो भी सामने आया है। सिद्धार्थनगर में इटावा विधानसभा की समीक्षा हो रही थी, तभी पूर्व मंत्री सतीश द्विवेदी और जिला अध्यक्ष कन्हैया लाल पासवान की मौजूदगी में बवाल हो गया।
इटावा नगर पंचायत अध्यक्ष विकास जायसवाल के ड्राइवर और भाजपा कार्यकर्ताओं में जमकर मारपीट होने लगी, क्योंकि किसी ने कहा कि चुनाव में साइकिल चलाने वाले कैसे बैठक में आ गए। बताया जा रहा है कि कुछ लोगों ने जिला अध्यक्ष कन्हैया पासवान के खिलाफ वहाँ पर नारेबाजी भी शुरू कर दी, जिसके बाद विवाद बढ़ गया, जो मारपीट में तब्दील हो गया। सहारनपुर में भी BJP की समीक्षा बैठक में हंगामा हो गया। वहाँ पर BJP के प्रदेश महामंत्री गोविंद नारायण शुक्ला और विधायक आशीष कुमार सिंह आंसू की मौजूदगी में बैठक चल रही थी। इसी दौरान पार्टी कार्यकर्ताओं ने लोकसभा चुनाव हारने के जिम्मेदार योगी सरकार में पीडब्ल्यूडी राज्य मंत्री कुंवर ब्रजेश सिंह और विधायक राजीव गुम्बर को बता दिया। दोनों के खिलाफ वहाँ जमकर नारेबाजी भी शुरू कर दी गई। मीटिंग में राज्य मंत्री ब्रजेश सिंह पर राजपूत समाज की पंचायत में फंडिंग करने का आरोप भी लगाया गया। हंगामा इतना बढ़ गया कि प्रदेश महामंत्री ने बैठक को बीच में ही रोक दिया। राजपूतों की पंचायत से BJP उम्मीदवार के खिलाफ माहौल तैयार हुआ। BJP कार्यकर्ताओं ने दावा किया कि पार्टी उम्मीदवार को हरवाने के लिए नगर विधायक राजीव गुम्बर ने पूरी ताकत लगाई थी, जिसके चलते सहारनपुर नगर में केवल 50 प्रतिशत ही मतदान हुआ था। कार्यकर्ताओं ने यह भी दावा किया कि नगर विधायक के बूथ पर ही BJP को सबसे करारी हार का सामना करना पड़ा है, जहाँ Sapa को एक हजार से ज्यादा वोट मिले, जबकि BJP को आधे वोट भी नहीं मिल सके, यानी कि 500 से भी कम वोट मिले। समीक्षा बैठक में जिस तरह से पार्टी के कार्यकर्ता आपस में भिड़ रहे हैं, उससे एक बात तो बिल्कुल क्लियर हो गई है कि अगर गुटबाजी इसी तरह रही तो फिर 2027 में विधानसभा चुनाव के परिणाम लोकसभा से भी खराब आ सकते हैं, बुरे आ सकते हैं, क्योंकि तीन साल बाद है और जो दस साल का इतिहास है वो भी इस ओर इशारा करता है कि लोकसभा चुनाव में जिसका पलड़ा भारी रहा है, विधानसभा चुनाव में भी उसका ही पलड़ा भारी रहता है। तो अगर ये हुआ तो फिर योगी की कुर्सी जाना लगभग तय माना जा रहा है। अगर आपने नवदर्पण न्यूज को सब्सक्राइब नहीं किया है, जरूर कर लीजिए ताकि अपडेट के साथ आप तक खबरें पहुंचती रहें। नमस्कार।